हेलो फ्रेंड्स वेलकोम बैक प्लोड चैनल दोस्तो आज हम और एक हाउस डिजेन लेकर आए हैं जो कि आप सामने देख रहे हो आज मैं इस वीडियो के जरिए इस घर का पूरी डिटेल्स देने वाला हूँ दोस्तो आज मैं इस वीडियो के जरिए इस घर का यहां से लेकर यहां तक जो डिस्टान्स है और इसका लेंध है 24 फिट 1 इंच इस घर का front side जो है नॉर्थ डिरेक्शन पर है इस तरप यहां नॉर्थ डिरेक्शन है और यह रहा सामने direction indicator इसको म्याच करते हुए यह सरा plan बना है तो यह हो जाएगा हमारा यह front area यह रहा main door इसके जरिए हम drawing room पे entry करेंगे जो की 9 feet by 13 feet का है इसका length है 9 feet और इसका length है 13 feet और दूसरे room पर जाने के लिए यहाँ पर arch रखा गया है और यह रहा dining hall जो की 15 feet by 12 feet का है इसका length है 15 feet और इसका length है 12 feet और इस hall में ही है इस घर के लिए staircase इस staircase का यहाँ से आप है यहाँ से चड़ते होए हम fast floor की तरव जा सकते हैं 6 feet by 9 feet का है यहां से यहां तक है 6 feet और इसका length है 9 feet और यहां है common WC bath commonly used के लिए total 8 feet by 5 feet का है इसका length है 8 feet और विर्थ है 5 feet और यह रहा सामने bedroom number 1 जो की 10 feet by 12 feet का है इसका length है 10 feet और यहां से लेकर यहां तक है 12 feet और यह रहा master bedroom total 14 feet by 10 feet का है इसका length यहां से यहां तक 14 feet है और इसका length है 10 feet और इसका attached में एक bathroom रखा गया है यहां पर जो की 8 feet by 4 feet 8 inch का है तो चलिए अब इस घर के जो सारे दर्वाजें हैं उनके width की बारत करते हैं यह रहा आपके सामने main door जिसका width थे 3 feet 6 inch और दोनो bedroom और यह kitchen इनका जो door है उनका width थे 3 feet और दोनो बातरूम के लिए जो door रखा गया है वो ढाई फिट के हैं और यह रहा सारे windows के position यह जो window है यह रहा यह staircase के mid landing पर रखा गया है और यह रहा बातरूम के लिए ventilator और इस घर का जो यह external wall है इसका थिकने से 10 inch और यह जो सारे internal walls हैं यह सारे इनका थिकने से 5 inch तो यही था आज का वीडियो तो फिर मिलते हैं एक और ने वीडियो के साथ ने house design लेकर जाहें झाल झाल